डियर स्टूडेंट, आज का जो टॉपिक हम करेंगे वो है हमारा magnetic field at a point on the axis of a circular coil carrying current. ठीक है, तो ये हमें करना है। इसमें magnetic field at a point on the axis of circular coil carrying current. ठीक है, तो इसमें हमें क्या करना है कि कोई भी अगर आपकी एक सर्कुलर कॉइल है और उस सर्कुलर कॉइल में अगर आपका करंट फ्लो कर रहा है, ठीक है, तो अगर हम यहाँ इस पॉइंट पी पे Magnetic field निकालना चाहते हैं तो ये Magnetic field हमें आज के टॉपिक में करनी है। ठीक है, तो इसमें हमें निकालना है magnetic field due to current carrying circular coil. तो ये जो कॉइल है इसको हम क्या कहेंगे, it is the, इसको हम कहेंगे it is the current carrying, ठीक है, इसको हम कहेंगे it is the current carrying circular coil. तो ये हो जाएगी it is the current carrying circular coil. ठीक है, तो ये हमें करना है। ये इस वीडियो में आज हम करेंगे कि अगर कोई भी आपकी सर्कुलर कॉइल है और उस सर्कुलर कॉइल में से अगर आपका करंट फ्लो कर रहा है तो इसको हम क्या, क्या कहेंगे, it is the current carrying circular coil. और इसकी वजह से अगर इसके एक्सिस पे अगर कोई पॉइंट भी आपका लाई कर रहा है तो उस पे कितनी Magnetic field होगी। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये हमेशा एग्जाम में आपका फाइव मार्क्स में आता है। ठीक है, तो आज के टॉपिक में हम करेंगे magnetic field at a point on the axis of circular coil carrying current. ठीक है, तो ये अगर आपकी कोई सर्कुलर कॉइल है और इसमें से अगर आपका करंट फ्लो कर रहा है तो इसको हम कहेंगे करंट कैरिंग सर्कुलर कॉइल। और इस करंट कैरिंग सर्कुलर कॉइल की वजह से ये इसका एक्सिस हो गया और इस एक्सिस पे किसी भी पॉइंट पी, कोई भी पॉइंट पी है जो इसके एक्सिस पे लाई करता है उस पे हमें Magnetic field को फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो ये इसमें दिया गया है कंसीडर ए सर्कुलर कॉइल। तो कोई भी आपकी एक सर्कुलर कॉइल है, उसका जो रेडियस है वो ए गिवन है, उसका जो सेंटर है वो ओ गिवन है। ठीक है, let the plane of coil be perpendicular to the plane of paper. ठीक है, तो जो कॉइल का जो प्लेन है वो आपका परपेंडिकुलर है प्लेन ऑफ पेपर के। ठीक है, तो आपकी कॉइल जो है वो परपेंडिकुलर रखी हुई है प्लेन ऑफ पेपर के। और current I be flowing in the coil. ठीक है, तो कॉइल में से कितना करंट फ्लो कर रहा है आपका, I current flow कर रहा है। ठीक है, and suppose P is any point on the axis of circular coil. तो पी आपका कोई आपका पॉइंट है जो आपका कहाँ पे लाई कर रहा है, एक्सिस ऑफ सर्कुलर कॉइल पे, और at a distance x from the centre. और ओ पी की वैल्यू कितनी है, वो एक्स है। ओ पी की वैल्यू आपकी एक्स के बराबर है यहाँ पे।
ठीक है, तो यहाँ पे हमें पता चल गया कि डायग्राम में आपको क्या गिवन है। तो डायग्राम में आपको ये एक सर्कुलर coil गिवन है, इसमें जो करंट कैरिंग है, करंट इसमें जो है वो आपका I गिवन है, इसका जो सेंटर है वो ओ है, इसका जो रेडियस है वो ए है, ठीक है। और जिस पॉइंट पी पे हमें Magnetic field निकालनी है वो सेंटर से कितनी दूरी पे है, वो सेंटर से एक्स डिस्टेंस की दूरी पे है, ठीक है। तो ये हमें इतनी सारी चीज़ें गिवन है। आई जो है वो करंट कैरिंग coil का करंट है, ओ जो है वो coil का सेंटर है, ए जो है वो coil का, ए जो है वो coil का रेडियस है, और ओ पी जो है वो coil का एक्सिस है। और पॉइंट पी पे हमें Magnetic field निकालनी है जो कि सेंटर से कितनी दूरी पे है, सेंटर से वो एक्स डिस्टेंस की दूरी पे है, ठीक है। तो अब हम इसमें Magnetic field निकालने के लिए हम इसमें कौन से लॉ का इस्तेमाल करेंगे, हम इसमें बायोट सेवर्ट लॉ का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो इसमें हम फिर बायोट सेवर्ट लॉ का इस्तेमाल यहाँ पे करेंगे। तो consider the two small elements of coil of each of length dl at C and D which are situated at diametrically at the opposite edges, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो आपका डायग्राम यहाँ पे गिवन है, ठीक है, तो इस डायग्राम में आपको सारी चीज़ें बताई गई हैं। तो ये डिस्टेंस यहाँ पे फिर बताया गया है कि अगर ये आपकी सर्कुलर coil है, यहाँ पे इस coil का जो रेडियस है, इसका जो रेडियस है वो ए है, ठीक है। और ये जो पी वाला डिस्टेंस है, ये पी वाला डिस्टेंस जो है ये एक्स है। तो ये वाला जो डिस्टेंस है, ये वाला जो डिस्टेंस हो जाएगा ये किसके बराबर हो जाएगा, under root of A square plus X square Pythagoras theorem से। तो ये वाला पाइथागोरस थ्योरम से आपका कितना हो जाएगा, under root of A square plus X square. और ये वाला जो एंगल है ये कितना एंगल है, ये आपका फाई एंगल है, ठीक है। ऐसे ही अगर हम ये वाला एंड देखें, इसका लोअर एंड देखें, तो ये भी पॉइंट पी से कितना एंगल बनाएगा, ये भी पॉइंट पी पे जो है वो फाई एंगल बनाएगा। और ये डिस्टेंस जो है ये भी आपका ए के बराबर हो जाएगा, और ये जो है एक्स है, और ये इसको हम क्या लिखेंगे, ये भी पाइथागोरस थ्योरम से किसके बराबर हो जाएगा, under root of A square plus X square, ठीक है। तो ये डायग्राम I hope सभी स्टूडेंट को क्लियर हो गया होगा। तो ए जो है वो आपकी coil का रेडियस है, ठीक है, तो ये रेडियस है, और एक्स जो है उस पॉइंट पी का जहाँ पे हमें Magnetic field निकालनी है ये उसका डिस्टेंस है, ठीक है। और फिर यहाँ से अगर हम एक डिस्टेंस इसको ज्वाइन करते हैं तो ये डिस्टेंस जो है तो ये पॉइंट पी पे कितना एंगल बना रही है? फाई एंगल बना रही है। और ये डिस्टेंस जो हो जाएगा आपका under root of A square plus X square Pythagoras theorem से, ऐसे ही ये भी आपकी coil की रेडियस है तो इसका जो लोअर एंड है वो भी पॉइंट पी पे कितना एंगल बना रहा है? फाई एंगल बना रहा है। और ये पाइथागोरस थ्योरम से हो जाएगा आपका under root of A square plus X square. ठीक है, तो अब हमें पॉइंट पी पे ये वाले डायग्राम में हमने देखना है कि ये आपकी सर्कुलर coil है, तो इस पॉइंट पी पे हमें Magnetic field की वैल्यू निकालनी है। ठीक है, तो यहाँ पे फिर हमने magnetic field, magnetic Biot Savart law के द्वारा अगर हमें मैग्नेटिक इंडक्शन निकालना है तो हमें पता है कि बायोट सेवर्ट लॉ के द्वारा मैग्नेटिक इंडक्शन हम किसकी वजह से निकालते हैं? हम एक स्मॉल करंट एलिमेंट की वजह से निकालते हैं। इसमें Magnetic field हम किसकी वजह से निकालते हैं? स्मॉल करंट एलिमेंट की वजह से हम इसका Magnetic field निकालते हैं। ठीक है, तो वो Magnetic field हमें क्या निकालना पड़ेगा? डी बी निकालना पड़ेगा। उसके लिए हमें एक छोटा सा करंट एलिमेंट जो है वो I D L उसको सपोज करना पड़ेगा। उसकी वजह से जो आपका Magnetic field होगा वो डी बी होगा। फिर हमें क्या करना पड़ेगा? बी निकालने के लिए हमें डी बी को इंटीग्रेट करना पड़ेगा। ठीक है, तो बाकी के सारे आर्टिकल्स में भी हमने ऐसे ही किया है और इस आर्टिकल में भी हम ऐसे ही करेंगे। तो इसमें हम बायोट सेवर्ट लॉ का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, फिर हम एक जो आपकी सर्कुलर करंट कैरिंग coil है उसके स्मॉल करंट एलिमेंट को हम इसमें चूज़ करेंगे। ठीक है, उसकी वजह से फिर हम डी बी की वैल्यू यहाँ पे फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पे, यहाँ पे ये जो आपकी सर्कुलर coil है, ये जो है ये हमने एक छोटा सा जो इसके डायमीटर का एक एंड है, ठीक है, तो ये हमने एक छोटा सा करंट एलिमेंट चूज़ कर लिया और ये छोटा सा करंट एलिमेंट आपका क्या है, डी एल है। और इसमें से कितना करंट फ्लो कर रहा है, I current flow कर रहा है, तो ये करंट एलिमेंट आपका क्या हो जाएगा, I D L. ठीक है, तो फिर हम इस छोटे से करंट एलिमेंट डी एल की वजह से इस पॉइंट पी पे क्या निकालना चाहते हैं, Magnetic field निकालना चाहते हैं ये छोटे से करंट एलिमेंट की वजह से। ठीक है, तो ये छोटे से करंट एलिमेंट की वजह से हम Magnetic field का फॉर्मूला क्या आएगा, ठीक है, तो इस पे जो आपकी Magnetic field आएगी इस छोटे से करंट एलिमेंट की वजह से, तो हमें इसका डिस्टेंस भी देखना पड़ेगा कि यहाँ से डिस्टेंस कितना है। तो ये डिस्टेंस हमें पत, पता है किसके बराबर है, under root of A square plus X square. ठीक है, तो ये जो डिस्टेंस आपका under root of A square plus X square के बराबर है। तो जो हमने Magnetic field हमारी आएगी, Magnetic field का फॉर्मूला हमारा किसके बराबर होता है, D B is equal to mu zero upon D B आपका किसके बराबर आएगा, छोटा सा जो आपका करंट एलिमेंट है जो हमने यहाँ पे चूज़ किया है इस पॉइंट पे, तो इसकी वजह से जो Magnetic field आएगा आपका बायोट सेवर्ट लॉ से mu zero upon four pi I D L I D L sine theta upon R square. तो ये आपका Magnetic field होता है, ठीक है। तो यहाँ पे बायोट सेवर्ट लॉ की वजह से जो हमारा Magnetic field है वो किसके बराबर आएगा, छोटे से करंट एलिमेंट की वजह से D B is equal to mu zero upon four pi I D L sine theta upon R square. तो ये होता है आपका Magnetic field. तो आर यहाँ पे क्या चीज़ होगी, ठीक है, तो आर होता है आपका डिस्टेंस होता है करंट एलिमेंट का और पॉइंट पी का डिस्टेंस। तो यहाँ पे आर किसके बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो अगर हम देखें कि जो वो ये अगर आपका कोई भी करंट एलिमेंट है तो इस करंट एलिमेंट का जो डिस्टेंस हमने लिखा था वो आर होता है। यानी कि यहाँ पे अगर हमने छोटा सा करंट एलिमेंट डीएल चूज़ किया है तो यहाँ से डीएल और पॉइंट पी के बीच का जो डिस्टेंस होता है, डीएल और पॉइंट पी के बीच का जो डिस्टेंस होता है वो आपका आर होता है, डीएल और पॉइंट पी के बीच का डिस्टेंस। तो हमें ये देखना है यहाँ पे इस फिगर में, तो डीएल कहाँ पे है, तो डीएल आपका ये है, यहाँ पे डीएल है और पॉइंट पी आपका कहाँ है, यहाँ है। तो इसके बीच का डिस्टेंस हमें देखना है, तो इसके बीच का डिस्टेंस फिर आपका ये है, तो इसके बीच का डिस्टेंस अभी हमने निकाला वो किसके बराबर है, under root of A square plus X square का अंडर रूट, ठीक है। तो हमें आर स्क्वायर की जगह यहाँ पे क्या पुट करना पड़ेगा, आर की जो वैल्यू आएगी हमारी यहाँ पे ये आएगी, ठीक है। तो मैग्नेटिक इंडक्शन में जो हमारे आर की वैल्यू आएगी वो किसके बराबर आएगी, under root of A square plus X square, क्योंकि हम मैग्नेटिक इंडक्शन में कहा था बायोट सेवर्ट लॉ में कि अगर हम कोई भी स्मॉल करंट एलिमेंट लेते हैं और पॉइंट पी के बीच का डिस्टेंस जो होता है वो आर होता है, यानी कि आर डिस्टेंस जो है वो करंट एलिमेंट का और पॉइंट पी का डिस्टेंस होता है। और यहाँ पे अगर हम इस फिगर में देखें तो ये करंट एलिमेंट है और ये पॉइंट पी है, तो इसके बीच का डिस्टेंस ये है और इसकी वैल्यू हमने कितनी निकाली है, under root of A square plus X square निकाली है, ठीक है। तो यानी कि आर की जो वैल्यू आएगी वो किसके बराबर आएगी, under root of A square plus X square, ठीक है। और हमें पता है कि मैग्नेटिक इंडक्शन का फॉर्मूला भी हमने निकाला, ये किसके बराबर है, mu zero upon four pi I D L sine theta upon R square, ठीक है। तो ये हमने फॉर्मूला निकाला था mu zero upon four pi I D L sine theta upon R square, ठीक है। तो आर स्क्वायर की जगह यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, आर स्क्वायर की जगह हम यहाँ पे क्या पुट करेंगे, A square plus X square हो जाएगा। अब हमें देखना है यहाँ पे साइन थीटा की वैल्यू किसके बराबर होगी, तो थीटा हमें देखना पड़ेगा यहाँ पे थीटा की वैल्यू कितनी आएगी। तो जो थीटा होता है वो किस किस के बीच का एंगल होता है, theta is the angle between D L and R के बीच का वेक्टर होता है, डी एल और आर के बीच का।
ठीक है, क्योंकि उसमें हम मैग्नेटिक इंडक्शन में जब भी हम लिखते हैं उसको हम ऐसे लिखते हैं I D L cross R. अगर हम इसको वेक्टर फॉर्म में लिखते हैं, ठीक है, तो हमें देखना है कि वो जो साइन थीटा एंगल है, ठीक है, तो जो साइन थीटा एंगल है वो किस किस के बीच का एंगल है, थीटा जो है डी एल और आर के बीच का एंगल है। तो यहाँ पे डी एल कौन सा है, ठीक है, तो डी एल ये है यहाँ पे हमारा, तो यहाँ पे ये हमारा डी एल है, तो ये जो करंट एलिमेंट है ये हमारा टेंजेंट के अलोंग इसकी डायरेक्शन है डी एल, ठीक है, और आर हमारा कौन सा है ये, तो दोनों के बीच में एंगल कितना हो जाएगा 90 डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम हमने कोई भी, जैसे ये कोई हमने करंट एलिमेंट लिया है यहाँ पे, तो करंट एलिमेंट ये इस डायरेक्शन में हो गया, तो ये हमारा डी एल हो गया, ठीक है। तो ये अगर हमारा करंट एलिमेंट है, इसका यहाँ पे हमने ऐसे हमने लिया है यहाँ पे डी एल, तो ये आपका डी एल हो गया, और इस पॉइंट पी पे हमने ये ऐसे निकाला है, तो दोनों के बीच में ये जो एंगल है ये आपका 90 डिग्री होगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो एंगल की वैल्यू होगी, थीटा की जो वैल्यू है वो कितनी गिवन है यहाँ पे, theta is equal to 90 degree. तो यहाँ पे जो थीटा की वैल्यू है वो आपको कितने गिवन है, theta is equal to 90 degree given है आपको इसकी वैल्यू, ठीक है, क्योंकि करंट एलिमेंट जो है वो हमारा ऐसे है, करंट एलिमेंट की जो वैल्यू है वो हमारी डी एल ऐसे है, और आर कौन सा है, जो पॉइंट पी है यहाँ पे, इनके बीच का एंगल ये, ठीक है, तो इनके बीच का ये जो एंगल थीटा है ये कितना है, ये आपका 90 डिग्री है, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा। तो हमें किस किस के बीच का एंगल देखना है, क्योंकि हमारे पास जो बायोट सेवर्ट लॉ होता है वो होता है हमारे पास डी एल क्रॉस आर, तो हमें डी एल और आर के बीच का एंगल देखना है। तो करंट एलिमेंट के और पॉइंट, पॉइंट पी के बीच का एंगल हमें देखना है। करंट एलिमेंट के, ये जो है ये आपका करंट एलिमेंट है और ये जो है ये आपका पॉइंट पी का डिस्टेंस है, इन दोनों के बीच में हमें एंगल देखना है, ठीक है। तो ये समझ में आ गया होगा आपको कि ये जो है ये आपके करंट एलिमेंट का, ये जो है ये आपके डी एल, ये डी एल है और यहाँ पे जो है ये आपका पॉइंट पी है, तो इन दोनों के बीच में ये जो एंगल बनेगा ये आपका 90 डिग्री बनेगा, ठीक है। तो this is the angle between, तो थीटा की वैल्यू यहाँ पे कितनी हो जाएगी, I hope ये एंगल सभी को अच्छे से समझ में आ गया होगा कि डी एल, तो ये वाला डिस्टेंस जो होता है ये हमारा आर होता है, ठीक है। ये डिस्टेंस जो होता है हमारा, ये हमारा करंट एलिमेंट है और करंट एलिमेंट और पॉइंट पी का जो डिस्टेंस होता है ये हमारा आर होता है। और इस केस में हमारे जो आर की वैल्यू है वो किसके बराबर है? This is equal to under root of A square plus X square. Pythagoras theorem से हमने सर्कुलर coil के लिए निकाला है कि करंट एलिमेंट के और पॉइंट पी के बीच का जो डिस्टेंस है वो under root of A square plus X के बराबर है, यानी कि दोनों के बीच में जो एंगल बन रहा है वो 90 डिग्री का बन रहा है, ठीक है। तो थीटा की वैल्यू आपकी कितनी आएगी? Theta is equal to 90 degree. तो यहाँ पे हमने पुट कर लिया mu zero upon four pi I D L sine ninety upon R square, ठीक है। और आर की वैल्यू है ये आपके पास under root of A square plus X square. तो हमें हमारे पास फिर आर स्क्वायर की वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ पे आर स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगी आपके पास A square plus X square और साइन नाइन्टी की वैल्यू आपकी क्या हो गई वन। तो आर स्क्वायर की जगह आपने क्या लिखा, A square plus X square का जो अंडर रूट था उसका स्क्वायर आ जाएगा यहाँ पे, तो ये हो जाएगा आपके पास A square plus X square, ठीक है। तो आर स्क्वायर की जगह आ गया आपका, आर स्क्वायर की जगह आ गया आपका A square plus X square और साइन नाइन्टी डिग्री की जगह आ गया आपका वन। तो आपके पास क्या बचा सिर्फ, you are left with जो आपके डी बी की value I, D B is equal to mu zero upon four pi I D L A square plus X square, ठीक है। तो यानी कि आपने क्या किया इस पॉइंट पी पे, यानी कि ये जो छोटा सा करंट एलिमेंट है इसकी वजह से इस पॉइंट पी पे आपने Magnetic field की वैल्यू निकाली है, ठीक है। यानी कि ये जो छोटा सा करंट एलिमेंट है, ठीक है, उसकी वजह से पॉइंट पी जो कि आपका एक्सिस पे लाई करता है उस पर कितनी Magnetic field होगी, उसके मैग्नीट्यूड को हमने निकाल लिया। अब हमें उसकी डायरेक्शन को निकालना है क्योंकि Magnetic field आपकी वेक्टर क्वांटिटी है। तो हम देखेंगे कि जो Magnetic field है इसकी वजह से ये जो हमने डी बी निकाला है, अब हमें इसकी डायरेक्शन बतानी है। इसका हमने मैग्नीट्यूड तो बता दिया कि इस पॉइंट पी पे जो Magnetic field होगी वो इतनी होगी स्मॉल करंट एलिमेंट की वजह से। अब हमें उसकी डायरेक्शन बतानी है, ठीक है। तो हमें पता है कि जो Magnetic field है वो आपकी किस किस के परपेंडिकुलर होगी। Magnetic field जो होती है वो D L cross R, D B के फॉर्मूले में हम क्या लिखते हैं, D B is equal to, यानी कि Magnetic field जो है वो डी एल के भी परपेंडिकुलर होगी और आर के भी परपेंडिकुलर होगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा यानी कि हमारा जो डी एल हमने क्या हम हमें हमने अभी क्या बताया कि जो हमारी Magnetic field की डायरेक्शन होगी, डी बी की डायरेक्शन होगी, वो किसके परपेंडिकुलर होनी चाहिए, वो हमारी डी एल के भी परपेंडिकुलर होनी चाहिए और वो हमारी आर के भी परपेंडिकुलर होनी चाहिए, ठीक है। आर हमारा यहाँ पे क्या है, under root of A square plus X square है, ठीक है। तो यहाँ पे फिर हम जो Magnetic field है वो डी एल के भी परपेंडिकुलर है और वो आर के भी परपेंडिकुलर है। तो इसका मतलब उसकी डायरेक्शन कौन सी होगी, तो अभी हमने देखा कि ये जो है ये हमारी डीएल की डायरेक्शन है, ठीक है? और ये हमारी पॉइंट पी है, ये हमारा पॉइंट पी है तो ये पॉइंट पी है हमारा तो दोनों के बीच में 90 डिग्री है, ठीक है? तो हमारी जो Magnetic field है वो डीएल के भी परपेंडिकुलर होनी चाहिए और वो हमारी पॉइंट पी के भी, ये जो पॉइंट पी है इसके भी परपेंडिकुलर होनी चाहिए। तो Magnetic field की जो डायरेक्शन आएगी वो हमारी कैसे आएगी? पॉइंट पी पे जो Magnetic field है उसकी डायरेक्शन हमारी आएगी डी बी ठीक है? तो ये आपको ध्यान से समझना है कि जो हमारा करंट एलिमेंट है वो हमारा इस डायरेक्शन में है और आर जो है उसके परपेंडिकुलर है। तो Magnetic field जो है वो डीएल के भी परपेंडिकुलर है और इसको हम अगर मैं आर लिख लूँ तो ये आपका आर हो गया। ठीक है? तो I hope सभी स्टूडेंट को ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। ठीक है? तो ये डीएल आपका करंट एलिमेंट है, आर जो है आपका पॉइंट पी है, तो दोनों के परपेंडिकुलर Magnetic field होगी। तो जो Magnetic field की जो वैल्यू की जो डायरेक्शन होगी वो ये होगी, डी बी की जो डायरेक्शन होगी वो ये होगी। ठीक है? तो यहाँ पे जो ये आपकी छोटा सा जो हमने ये करंट कैरिंग coil था जिसमें जो करंट है वो आपका आई फ्लो कर रहा है, तो हमने देखा कि ये जो छोटा सा करंट एलिमेंट है जो कहाँ पे है, डायमीटर के एक पॉइंट पे है, तो इसकी वजह से ये जो हमने पॉइंट पी पे Magnetic field निकाली है और ये जो पॉइंट पी है ये आपका एक्सिस पे लाई कर रहा है और यहाँ पे जो Magnetic field की डायरेक्शन आएगी वो इस डीएल के भी परपेंडिकुलर है और इस आर के भी परपेंडिकुलर है और उसकी जो डायरेक्शन है वो कौन सी है, वो होगी आपकी डी बी। तो ये आपको देखना है कि ये भी, ये भी और ये भी, तो ये तीनों क्या हैं, ये एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, क्योंकि Magnetic field की डायरेक्शन जो है वो म्यूचुअली परपेंडिकुलर होती है, यानी कि डीएल के भी परपेंडिकुलर और आर के भी परपेंडिकुलर। तो ये जो लेंथ वेक्टर है, करंट एलिमेंट है, ये जो डिस्टेंस है और ये जो आपकी Magnetic field है, ये तीनों आपकी परपेंडिकुलर डायरेक्शन में होंगी। तो यानी कि ये जो छोटी सी करंट एलिमेंट निकला आपका पॉइंट पी पे जो Magnetic field निकलेगी, इसकी जो डायरेक्शन होगी ये आपकी डी बी होगी। ठीक है, तो ये सभी को समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो डी बी की जो वैल्यू हो गई वो आपकी ये हो गई। मैग्नीट्यूड तो हमने ये निकाल लिया I D L upon A square plus X square, और जो इसकी जो डायरेक्शन होगी वो आपकी डी एल के भी परपेंडिकुलर है और आर के भी परपेंडिकुलर है, और इसको जो है हम राइट हैंड स्क्रू रूल से भी निकाल सकते हैं, और ये जो होगी आपकी परपेंडिकुलर टू सी पी होगी, तो ये होगी perpendicular to C P. C P कौन सा है आपका, ये आपका सी पी है, तो इस सी पी के परपेंडिकुलर जो है ये आपकी Magnetic field की वैल्यू होगी। तो ये जो डी बी है ये आपका इस डायरेक्शन में होगा। तो इस करंट एलिमेंट की वजह से पॉइंट पी पे जो Magnetic field है वो इस डायरेक्शन में है, which is perpendicular to the C P.
ठीक है, ऐसे ही अब हम किसके लिए, किससे निकालेंगे, ऐसे ही हम बिल्कुल इसके डायमेट्रिकली अपोजिट पॉइंट, इसके जो बिल्कुल डायमेट्रिकली अपोजिट पॉइंट है पॉइंट डी, जो इसके बिल्कुल अपोजिट है, डायमेट्रिकली अपोजिट है, तो इसकी वजह से अब हम Magnetic field निकालेंगे। यहाँ पे इसी पॉइंट पी पे हम इसकी वजह से Magnetic field निकालेंगे। ठीक है, तो पहले हमने पॉइंट सी की वजह से निकाला। ठीक है, पॉइंट सी पे जो आपका करंट एलिमेंट है उसकी वजह से हमने पॉइंट पी पे निकाला, तो जो हमारी Magnetic field है डी बी, वो हमारी परपेंडिकुलर आई है, सी पी के परपेंडिकुलर आई है। ठीक है, अब हमें सी के बिल्कुल अपोजिट पॉइंट लेना है। सी के बिल्कुल अपोजिट पॉइंट कौन सा है, डी। इस डी पॉइंट पे अब हम सपोज करेंगे कि हमारा जो करंट एलिमेंट है वो डी पे है और इस डी की वजह से हमें यहाँ पे पॉइंट पी पे Magnetic field निकालनी है। तो हम देखेंगे कि यहाँ पे जो Magnetic field आएगी वो हमारी डी पी के परपेंडिकुलर आएगी, तो यहाँ पे हम निकालेंगे अब। ठीक है, तो सेम अब हमें वही करना है, डायमेट्रिकली अपोजिट पॉइंट लेना है यहाँ पे। ठीक है, तो हमारी जो Magnetic field आएगी वो इस तरीके से हमारी आएगी। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हमारे पास ऐसे सर्कुलर coil है आपकी, ठीक है, तो आपने ये वाला अगर करंट एलिमेंट लिया है और इस पॉइंट पी पे, तो मान लो ये करंट एलिमेंट आपका सी है, तो ये सी पे आपकी जो Magnetic field आएगी वो सी पी के परपेंडिकुलर आएगी, परपेंडिकुलर टू सी पी, यानी कि ये जो आपका डी बी आएगा। ठीक है, सिमिलरली अगर आप इसके डायमेट्रिकली अपोजिट पॉइंट लो, सी के बिल्कुल अपोजिट, जिसको हम डायमेट्रिकली अपोजिट पॉइंट कहते हैं, पॉइंट डी पे अगर आप Magnetic field लो, तो मान लो ये आपका है, ठीक है, तो पॉइंट डी के पे से जो आपकी Magnetic field आएगी पॉइंट पी पे, वो भी आपकी सेम आएगी, क्योंकि डिस्टेंस जो है वो दोनों का सेम है। ये डिस्टेंस भी कितना है आपका, A square plus X square. C P का जो डिस्टेंस है, सी पी जो डिस्टेंस है, ये जो सी पी डिस्टेंस है ये कितना है आपका, under root of A square plus X square. और ये जो डी पी डिस्टेंस है, डी पी डिस्टेंस ये भी कितना है, under root of A square plus X square, यानी कि सी का पी से डिस्टेंस और डी का पी से डिस्टेंस दोनों बराबर हैं, इक्वल हैं, तो दोनों पॉइंट्स के डिस्टेंस बराबर हैं। इसका मतलब दोनों करंट एलिमेंट की वजह से जो Magnetic field आएगी वो दोनों की वजह से सेम आएगी, क्योंकि दोनों का डिस्टेंस सेम है। सी पी जो है वह डी पी के बराबर है, तो दोनों की वजह से जो Magnetic field आएगी वो सेम आएगी, क्योंकि सेम डिस्टेंस है तो Magnetic field सेम आएगी। तो यहाँ पे हमने देखा, अब हम देख रहे हैं Magnetic field की डायरेक्शन कौन सी आएगी। तो सी की वजह से पॉइंट पी पे जो हमने Magnetic field निकाली वो परपेंडिकुलर टू हमारी डी बी आई। सिमिलरली डी की वजह से जो पॉइंट पी पे Magnetic field आएगी वो डी पी के परपेंडिकुलर होगी, यानी कि वो कौन सी होगी, इस डायरेक्शन में होगी। तो इसको भी हम डी बी लिखेंगे क्योंकि डायरेक्शन, क्योंकि मैग्नीट्यूड जो है वो सेम है।
ठीक है, मैग्नीट्यूड जो है वो आपका सेम है। तो इस डायरेक्शन में सी पी के हमने करंट एलिमेंट सी की वजह से पॉइंट पी पे जो Magnetic field देखा उसकी डायरेक्शन जो है सी पी के परपेंडिकुलर आएगी, और डी की वजह से जो आपका डी पे अगर करंट एलिमेंट है उस करंट एलिमेंट की वजह से पॉइंट पी पे जो Magnetic field देखा वो आपका परपेंडिकुलर आएगा नीचे की तरफ। मैग्नीट्यूड दोनों के सेम होंगे, इसीलिए हमने इसको डी बी और डी बी लिखा है क्योंकि दोनों का डिस्टेंस जो है पॉइंट पी से सेम है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने निकाल लिया। तो इसमें यही दिया हुआ है आपके डायग्राम में। ठीक है, तो यहाँ पे ये डायग्राम में गिवन है कि पॉइंट सी की वजह से पॉइंट पी पे जो मैग्नेटिक है वो इस डायरेक्शन में आएगा और पॉइंट डी की वजह से जो आपका Magnetic field है वो आपका नीचे की तरफ आएगा। तो यहाँ पे आपके दो Magnetic field हो गए। ठीक है, अब हम इसको क्या करेंगे, कंपोनेंट्स में डिवाइड कर लेंगे, कंपोनेंट्स में डिवाइड कर लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे इसको हम दो कंपोनेंट्स में डिवाइड कर लेंगे Magnetic field को। ठीक है, तो पहला कंपोनेंट जो है आपका ये, अगर ये आपका आ, ऐसे है, यहाँ पे जो आपका Magnetic field आपको गिवन है वो आपको ऐसे गिवन है। पहले वाला जो Magnetic field है वो डी बी है और ये वाला जो एंगल है ये आपका फाई है। ये एंगल कौन सा है आपका, ये फाई है। तो इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कौन सा हो जाएगा, ये वाला। तो इसको हम क्या लिखेंगे, डी बी कॉस फाई, और ये वाला कंपोनेंट जो हो जाएगा ये आपका वर्टिकल कंपोनेंट हो जाएगा, इसको हम लिखेंगे डी बी साइन फाई। ठीक है, तो ये एंगल आपका फाई है तो ये फाई हो जाएगा यहाँ पे। इसको हमने दो कंपोनेंट्स में तोड़ लिया। ऐसे ही जो नीचे वाला है, नीचे वाला हमारा कैसे था, ऐसे था, तो ये है आपका डी बी, तो इसको भी जो है ये, ये वाला एंगल भी आपका फाई है, तो इसको भी आप दो कंपोनेंट्स में तोड़ लोगे। ठीक है, इसको मैं दोबारा एक बार बता देती हूँ। तो यहाँ पे जो पहली Magnetic field आपकी वो आपकी है डी बी, ठीक है, और वो इसके साथ कितना एंगल बना रही है, इसके साथ वो फाई एंगल बना रही है। तो ये वाला कंपोनेंट जो है ये आपका कंपोनेंट हो जाएगा आपका डी बी कॉस फाई, ये वाला जो कंपोनेंट हो जाएगा डी बी कॉस फाई, और ये वाला जो कंपोनेंट है ये हो जाएगा आपका डी बी साइन फाई। ठीक है, यानी कि ये जो डी बी है इसको हमने दो पार्ट्स में तोड़ लिया। ये वाला कंपोनेंट हो जाएगा इसका डी बी साइन फाई और ये वाला कंपोनेंट हो जाएगा इसका डी बी कॉस फाई। ऐसे ही दूसरी Magnetic field जो है आपकी वो यहाँ पे है, तो यहाँ पे भी आपकी एक और Magnetic field है ये वाली। ठीक है, तो ये वाली Magnetic field भी इसके साथ में कितना एंगल बना रही है, इसके साथ में ये आपका फाई एंगल बना रही है। तो ये वाला कंपोनेंट भी क्या हो जाएगा, डी बी कॉस फाई, तो ये वाला कंपोनेंट हो जाएगा आपका डी बी कॉस फाई और ये वाला कंपोनेंट हो जाएगा आपका डी बी साइन फाई। तो ये वाला कंपोनेंट जो है ये आपका डी बी साइन फाई हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें आपको ध्यान से देखो तो पहला जो ये वाला Magnetic field है डी बी, ये पॉइंट सी पे जो हमने करंट एलिमेंट सपोज किया था, पॉइंट सी पे जो करंट एलिमेंट था उसकी वजह से ये Magnetic field डी बी आया था। इसको हमने दो कंपोनेंट्स में तोड़ लिया, ये वाला हो गया आपके पास डी बी कॉस फाई और ये वाला हो गया आपके पास डी बी साइन फाई। ऐसे ही ये वाला जो Magnetic field है ये आपका किसकी वजह से आया, पॉइंट डी की वजह से आया, ठीक है। इसको हमने दो कम, दो कंपोनेंट्स में तोड़ लिया, ये वाला कंपोनेंट हो जाएगा आपका डी बी साइन फाई और ये वाला कंपोनेंट हो जाएगा आपका डी बी कॉस फाई, ठीक है। अब अगर हम इसको ध्यान से देखें, ये, ये वाला डी बी कॉस फाई और ये वाला डी बी कॉस फाई, ये दोनों क्या हैं, ये इक्वल एंड अपोजिट है, तो ये आपके क्या हो जाएंगे, ये आपके कैंसिल हो जाएंगे। तो डी बी कॉस फाई और ये डी बी कॉस फाई तो आपके कैंसिल हो जाएंगे क्योंकि ये आपके इक्वल एंड अपोजिट है, एक आपका ऊपर की तरफ है, एक आपका नीचे की तरफ है, एक आपका अपवर्ड है, एक आपका डाउनवर्ड है, तो दोनों कैंसिल हो जाएंगे। बचे आपके पास कौन से, ये डी बी साइन फाई और ये वाला आपका डी बी साइन फाई, तो ये दोनों आपके ऐड हो जाएंगे। तो यानी कि इसमें हमने देखा कि जो आपके हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है डी बी कॉस फाई ये तो आपके कैंसिल हो जाएंगे और जो आपके वर्टिकल कंपोनेंट है डी बी साइन फाई ये आपके ऐड हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इसमें यही बताया गया है, ठीक है, कि जो आपके डी बी कॉस फाई वाले कंपोनेंट है, ठीक है, वो तो आपके कैंसिल हो जाएंगे और जो आपके, अ, साइन फाई वाले कंपोनेंट है वो आपके ऐड हो जाएंगे, ठीक है। तो आपके पास जो Magnetic field मिलेगी, तो ऐसे ही हमने क्या किया है, ऐसे ही हमने यहाँ पे ये किया है। तो हमने इस बार एक करंट एलिमेंट हमने पॉइंट सी पे चूज़ किया था और एक करंट एलिमेंट हमने पॉइंट डी पे चूज़ किया था, ठीक है। तो इसकी वजह से हमने देखा कि पॉइंट पी पे जो Magnetic field आई है, पॉइंट पी पे जो Magnetic field आई है वो किसके बराबर आई है, डी बी साइन फाई के बराबर आई है, ठीक है। ऐसे ही अगर हम यहाँ पे सपोज करें, ऐसे ही हम एक करंट एलिमेंट अपना यहाँ पे और इसी के ही अपोजिट अगर हम एक करंट एलिमेंट यहाँ पे लें तो उसके लिए भी Magnetic field कितनी आएगी, डी बी साइन फाई आएगी, सेम। और अगर हम एक करंट एलिमेंट यहाँ पे चूज़ करें और इसी के ही डायमेट्रिकली अपोजिट एक करंट एलिमेंट हम यहाँ पे चूज़ करें तो उसके लिए भी Magnetic field कितनी आएगी, डी बी साइन फाई आएगी, ठीक है। तो क्योंकि तो फिर हम टोटल Magnetic Field निकालने के लिए सारे कंपोनेंट्स को हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, ठीक है। तो पहले हमने इसके और इसके पॉइंट सी और पॉइंट डी जो है ये आपके डायमेट्रिकली अपोजिट है, तो इनकी वजह से Magnetic Field कितना आया आपका, डी बी साइन फाई, ठीक है। अब हमने ये आपके दोनों डायमेट्रिकली अपोजिट है, ऐसे ही हम एक और डायमेट्रिकली अपोजिट ले लेते हैं, मान लो ये वाले, तो ये वाला पॉइंट हो गया मान लो पी और क्यू, तो हमने सपोज कर लिया करंट एलिमेंट यहाँ पे है, करंट एलिमेंट यहाँ पे है, तो ये सब के, इन सब की वजह से भी जो Magnetic Field आएगा वो डी बी साइन फाई आएगा। ऐसे ही हम और दूसरा भी ले लेते हैं करंट एलिमेंट, ऐसे यहाँ पे और यहाँ पे, मान लो इनका पॉइंट के नाम है आर एंड एस, तो इसकी वजह से भी जो Magnetic Field आएगा वो क्या आएगा, डी बी साइन फाई आएगा। तो इसी, इसी तरह से जितने भी आपके डायमेट्रिकली अपोजिट पॉइंट्स हैं हम उन सब की वजह से जो Magnetic Field निकालेंगे वो किसके बराबर आएगा, वो डी बी साइन फाई की के बराबर आएगा, ठीक है। और टोटल Magnetic Field निकालने के लिए फिर हमें जो डी बी साइन फाई है उसका क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेशन हमें निकालना पड़ेगा। तो पूरी सर्कुलर coil की वजह से, ठीक है, तो अगर हमें Magnetic Field induction निकालना है, टोटल Magnetic Field induction निकालना है पूरी सर्कुलर coil की वजह से, तो उसका हम मैग्नेटिक, तो जो डी बी साइन फाई था उसका हमें इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। तो डी बी की वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर देंगे, ठीक है। तो डी बी की वैल्यू है आपके पास ये mu naught I D L sine phi upon four pi A square plus X square. तो जो डी बी की वैल्यू है वो हमारे पास कितनी है, ये हमारे पास डी बी की वैल्यू है, ये हमारी डी बी की वैल्यू है mu naught upon four pi I D L upon A square plus X square, ठीक है। तो बाकी सारे फैक्टर तो आपके कांस्टेंट हैं, तो वो सारे आपके बाहर आ जाएँगे, तो अंदर क्या बचेगा, सिर्फ इंटीग्रेशन ऑफ डी एल, क्योंकि बाकी सारे फैक्टर आपके कांस्टेंट हैं, तो आ, अंदर क्या बचेगा आपके पास, इंटीग्रेशन ऑफ डी एल बचेगा सिर्फ। तो ये सारा आपने बाहर लिख दिया। तो फिर हमें यहाँ पे साइन फाई की वैल्यू देखनी है, तो इस वाले फिगर में अगर हम साइन फाई की वैल्यू देखें, इस वाली फिगर में, तो साइन फाई आपका किसके बराबर हो जाएगा, ए अपॉन दिस डिस्टेंस। तो जो साइन फाई है वो किसके बराबर हो जाएगा, A upon under root of A square plus X square. ये वैल्यू किसके बराबर आएगी, साइन फाई की वैल्यू आएगी। तो इस फिगर से हमने साइन फाई की वैल्यू निकाल ली, तो ये वैल्यू हमने यहाँ पे पुट कर दी, ठीक है। तो यहाँ से हमने साइन फाई की वैल्यू पुट कर दी, तो यहाँ पे हमने साइन फाई की वैल्यू पुट कर दी ये, ठीक है। और फिर हमारे पास क्या बचा, इंटीग्रेशन ऑफ डी एल। और इंटीग्रेशन ऑफ डी एल का मतलब क्या है कि ये जो पूरी सर्कुलर coil है इसका, इसकी पूरी लेंथ कितनी है, यानी कि इसका पेरीमीटर कितना है। तो इसका पेरीमीटर किसके बराबर होता है, टू पाई आर के बराबर, लेकिन इसका रेडियस कितना है, इसका रेडियस ए है, तो इसका पेरीमीटर कितना आएगा, टू पाई ए।
ठीक है तो कल वाली वीडियो भी मैंने बताया था कि अगर डीएल होता है तो हमें उसके तो डीएल को सोल्व करके उसके पेरीमीटर की वैल्यू आती है और डीए को सॉल्व करके उसके सरफेस एरिया की वैल्यू आती है। तो डीएल को सॉल्व करके उसके पेरीमीटर की वैल्यू आएगी आपकी टू पाई आर और आर जो है वो ए के बराबर है, रेडियस जो है वो ए के बराबर है, इसलिए ये आपका टू पाई ए आएगा। तो डीएल को सॉल्व करके आपका टू पाई ए आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपने पुट कर दिया टू पाई ए, ठीक है। तो ये आ गया आपके पास पूरा Magnetic field आ गया और इसकी जो डायरेक्शन है अलोंग पी एक्स। तो ये मैग्नेटिक का Magnetic field का हमने मैग्नीट्यूड निकाल लिया। तो इसमें हमने देखा था कि Magnetic field जो थे इसको हमने दो कंपोनेंट्स में तोड़ा था, ठीक है। और ऐसे ही हमारे पास ये नीचे वाली Magnetic field थी, इसको भी हमने दो कंपोनेंट्स में तोड़ा था। तो इसमें हमने देखा कि ये वाले तो कैंसिल हो गए, कौन से बचे आपके पास, ये वाले। तो जो Magnetic field की डायरेक्शन है वो किसके अलोंग है, अलोंग पी एक्स के अलोंग आपकी Magnetic field की डायरेक्शन है। पी एक्स आपका कौन सा है, ये वाला। तो जो डी बी साइन फाई की जो डायरेक्शन है वो आपकी ऐसी है, यानी कि जो Magnetic field आपने निकाली है उसकी डायरेक्शन कौन सी है, पी एक्स के अलोंग, इसके एक्सिस के अलोंग इसकी Magnetic field की डायरेक्शन है पॉइंट पी पे, ठीक है। तो यहाँ पे ये हमारा Magnetic field निकला, ये हमारा मैग्नीट्यूड निकला Magnetic field का mu naught upon four pi two pi A square I upon A square plus x square power three by two. और Magnetic field की जो डायरेक्शन है वो हमारी ये पी है, तो पी एक्स के अलोंग हमारी Magnetic field की डायरेक्शन है, इस डायरेक्शन में हमारी Magnetic field है, ठीक है। तो इसने फिर कहा है कि अगर Magnetic field में आपके एन नंबर ऑफ टर्न्स हैं, ये तो हमारे पास सर्कुलर coil में एक ही टर्न्स हैं, वो कह रहे हैं कि अगर इसमें आपके बहुत सारे टर्न्स हैं, तो यहाँ पे ये एक coil है, इसके अंदर एक और coil है, तो अगर इसमें बहुत सारे एन टर्न्स हैं तो जो Magnetic field है वो किससे मल्टीप्लाई हो जाएगी, वो आपकी एन से मल्टीप्लाई हो जाएगी। तो इस वाले फैक्टर को हम किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, एन के साथ में। यानी कि अगर एक coil है तो उसकी वजह से Magnetic field आपके पास आएगा इतना, और अगर आपके पास एन नंबर ऑफ कॉइल्स हैं, बहुत सारी ऐसी सेम coil रखी हैं, तो उन सब की वजह से जो Magnetic field है वो किससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, नंबर ऑफ टर्न से, ठीक है। तो यहाँ पे फिर हम इसको एन के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे कि अगर आपके पास coil में बहुत सारे टर्न्स हैं, एन टर्न्स हैं, तो इसको हम एन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो Magnetic field आपका ये बन जाएगा। तो ये आपका फाइनली Magnetic field है और Magnetic field का मैग्नीट्यूड हो गया ये, ये मैग्नेटिक, ये हमने किसकी वजह से Magnetic field निकाला है कि ये आपकी सर्कुलर coil है जिसमें आपका करंट फ्लो कर रहा है, तो इसको हम कहते हैं करंट कैरिंग सर्कुलर coil की वजह से उसके एक्सिस पे अगर कोई पॉइंट पी है उस पर ये आपका Magnetic field है। और जो इसकी जो डायरेक्शन आएगी Magnetic field की, वो डायरेक्शन आपकी आएगी अलोंग द पी एक्स, ये आपकी पी एक्स के अलोंग इसकी डायरेक्शन आएगी, ठीक है। अब हमें इसमें एक दो स्पेशल केस आप गिवन है, तो यहाँ पे ये स्पेशल केस है आपका कि अगर आपका पॉइंट पी जो है वो सेंटर पे लाई कर रहा है, पॉइंट पी अगर आपका सेंटर पे लाई कर रहा है, तो अगर हम इस फिगर में देखें कि अगर आपका पॉइंट पी सेंटर पे लाई कर रहा है तो ये पॉइंट पी अगर आपका सेंटर पे लाई कर रहा है तो किसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी? तो एक्स की वैल्यू जो है वो आपकी ज़ीरो हो जाएगी। अगर पॉइंट पी आपका सेंटर पे लाई कर रहा है तो यानी कि पॉइंट पी आपका यहाँ पे लाई कर रहा है तो एक्स की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। तो इस वाले फॉर्मूले में फिर हम एक्स की वैल्यू को ज़ीरो पुट करेंगे, ठीक है। तो अगर आपका सेंटर पे लाई कर रहा है पॉइंट पी सर्कुलर कॉइल के सेंटर पे तो एक्स की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी और सर्कुलर कॉइल के सेंटर पे जो Magnetic field की वैल्यू आएगी वो आएगी आपकी mu zero upon four pi two pi N I by A, ठीक है। तो अगर आपके पास ये सर्कुलर कॉइल है और इसके सेंटर पे आप Magnetic field है, पॉइंट पी आपका यहाँ पे है सेंटर पे, तो Magnetic field की वैल्यू कितनी आएगी? Mu naught upon four pi two N I by A, ठीक है। सेकेंड स्पेशल केस है इसमें कि when the point P is very very far away from the centre of coil, ठीक है। यानी कि इसमें क्या कहा गया है कि आपका जो पॉइंट पी है, यानी कि ये अगर आपकी कॉइल जो है बहुत छोटी है और ये जो पॉइंट पी है ये आपका बहुत दूर है, ठीक है, यानी कि ये X point P is very far away from the centre of coil, यानी कि ये जो पॉइंट पी है ये आपका बहुत दूर है, ठीक है। तो यानी कि ये आपके रेडियस की वैल्यू है और यानी कि इस केस में क्या दिया हुआ है कि यानी कि एक्स की value is very very greater than A, कि जब एक्स की वैल्यू जो है वो बहुत ही greater than greater than A है, कि जब आपका पॉइंट पी जो है वो आपका कॉइल से बहुत ही ज़्यादा दूर होता है, पॉइंट पी जो है बहुत ही ज़्यादा दूर हो जाता है, तो उस केस में जो एक्स की वैल्यू है वो greater than greater than A हो जाती है। तो उस केस में हम क्या कर सकते हैं, फिर एक्स स्क्वायर के कंपैरिजन में हम ए स्क्वायर को निगलेक्ट कर सकते हैं। तो जो एक्स स्क्वायर है वो greater than greater than A हो जाता है, तो ए स्क्वायर को हम निगलेक्ट कर देते हैं, इस केस में हम ए स्क्वायर को निगलेक्ट कर देते हैं, ठीक है। तो जब आपका पॉइंट पी जो है वो आ, बहुत ज़्यादा दूर है कॉइल से, तो इसका मतलब एक्स की वैल्यू है जो वो रेडियस से बहुत बड़ी हो जाती है, तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू जो है वो भी आपकी ए स्क्वायर से बहुत बड़ी हो जाती है, तो इस ए स्क्वायर को हम इसमें निगलेक्ट कर देते हैं, ठीक है। तो जब हम इस फिगर इस वाले को उसमें ए स्क्वायर को यहाँ पे निगलेक्ट कर दे देंगे, ए स्क्वायर को हम यहाँ पे निगलेक्ट कर देंगे, तो यहाँ पे हमारे पास क्या बचेगा, एक्स क्यूब बचेगा, ठीक है। तो नीचे डिनोमिनेटर में आपके पास क्या बचेगा, एक्स क्यूब बचेगा, ठीक है। तो यहाँ पे डिनोमिनेटर में आपके पास एक्स क्यूब बचेगा यहाँ पे डिनोमिनेटर में, ठीक है। तो ये डिनोमिनेटर में आपका एक्स क्यूब बचेगा।
और इसके बाद फिर इसने कहा है कि ये जो आपका पाई ए स्क्वायर होता है, पाई ए स्क्वायर वो किसके बराबर है, एरिया ऑफ करंट लूप कि ये जो आपका करंट लूप है ये इसका रेडियस है ए, तो इसका जो एरिया आएगा वो किसके बराबर आएगा, पाई इंटू ए स्क्वायर, ये इसके एरिया के बराबर होगा, ठीक है। तो इसको हमने क्या लिख दिया, ए लिख दिया, पाई ए स्क्वायर को हमने ए लिख दिया। तो Magnetic field का फॉर्मूला आपके पास क्या बन गया, mu zero upon four pi, ठीक है, mu zero upon four pi two N I A by X cube, ठीक है। फिर जो हमारा ए है उसको हमने पाई ए स्क्वायर को हमने कैपिटल ए लिख लिया जो कि इसका एरिया है। अब इसको हम इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं कि जो आपकी Magnetic field आएगी वो किसके बराबर आएगी, mu zero upon four pi two M by X cube, यानी कि हमने एम किसको लिखा है, जो हमारा एन आई ए है उसको हमने क्या लिख लिया, एम लिख लिया, ठीक है। पहले हमने क्या किया इसमें कि जो आपका पाई ए स्क्वायर था वो आपका किसके बराबर था, कैपिटल ए के बराबर था। कैपिटल ए जो है आपका सर्कुलर coil का एरिया है, ठीक है। उसके बाद फिर हमने क्या किया कि जो आपका एन आई ए है उसको हमने क्या लिख लिया, कैपिटल एम लिख लिया, कैपिटल एम, ठीक है। तो जो Magnetic field है वो किसके बराबर आ गई आपकी, mu zero upon four pi two M upon X cube, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका एन आई ए है ये किसके बराबर होता है, इसको हम कहते हैं, इसको इसका एक अलग नाम है जिसको हम कहते हैं magnetic dipole moment of current loop. तो ये किसके बराबर है आपका, magnetic dipole moment of current loop. जैसे हमने इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट पढ़ा था, इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट में हमने क्या पढ़ा था कि एक आपका पॉजिटिव चार्ज होता है, एक आपका नेगेटिव चार्ज होता है, ठीक है। तो दोनों के जो मैग्नीट्यूड है वो सेम होता है और उनके बीच का डिस्टेंस जो है वो आपका टू ए होता है। इसको हमने क्या बोला था, इसको हमने क्या बोला था, इसको हमने बोला था इलेक्ट्रिक डाइपोल। इसको हमने क्या बोला था, इलेक्ट्रिक डाइपोल, ठीक है। इसमें हमने कहा था कि अगर आपके पास एक पॉजिटिव चार्ज है और एक नेगेटिव चार्ज है तो ये जो है ये प्लस क्यू है और ये जो है माइनस क्यू है और दोनों के बीच का डिस्टेंस जो है वो टू ए है। तो इसको हमने क्या बोला था, इलेक्ट्रिक डाइपोल। इसको हमने बोला था कि ये जो है आपका इलेक्ट्रिक डाइपोल होता है। और फिर हमने इसका डाइपोल मोमेंट भी निकाला था जिसको हमने क्या कहा था, इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट। और इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट को हमने कैसे लिखा था, P is equal to Q into two A. ये हमने इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट की वैल्यू लिखी थी, ठीक है। तो ये आपका इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट होता है।
पी बराबर two A. Thus the current loop can be regarded as a magnetic dipole. ठीक है, तो जिस तरीके से हमारे पास एक पॉजिटिव चार्ज और एक नेगेटिव चार्ज था, दोनों के बीच का सेपरेशन था, इसको हम इलेक्ट्रिक डाइपोल कहते हैं और इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट की वैल्यू भी हमने निकाली थी। ऐसे ही आपका क्या होता है, मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट होता है। ऐसे ही जो आपकी सर्कुलर कॉइल है और अगर उसमें से करंट I flow कर रहा है और इसका एरिया अगर ए है तो इसका जो मैग्नेटिक मोमेंट होगा उसको हम किससे लिखते हैं, कैपिटल एम से। ठीक है, कि अगर आपके पास कोई सर्कुलर कॉइल है और सर्कुलर कॉइल में से अगर आपका एक करंट फ्लो कर रहा है तो ये करंट कैरिंग कॉइल जो है ये भी किसकी तरह बिहेव करती है, ये आपकी मैग्नेटिक डाइपोल की तरह बिहेव करती है। जैसे हमने इलेक्ट्रिक डाइपोल के बारे में पढ़ा था, जैसे हमने इलेक्ट्रिक डाइपोल के बारे में पढ़ा था, ऐसे ये जो करंट कैरिंग कॉइल है, ऐसी कॉइल जिसमें से कि करंट आपका फ्लो कर रहा है, तो ये भी आपकी किसकी तरह बिहेव करती है, ये आपकी मैग्नेटिक डाइपोल की तरह बिहेव करती है। जैसे इलेक्ट्रिक डाइपोल में आपके दो चार्ज होते हैं, प्लस चार्ज और माइनस चार्ज, ऐसे ही ये करंट कैरिंग कॉइल भी आपकी मैग्नेटिक डाइपोल के तरह बिहेव करती है और इसका भी क्या होता है, मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट होता है। तो इस करंट कैरिंग कॉइल का, इस करंट कैरिंग कॉइल का जो मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट होगा उसको हम किससे लिखेंगे, कैपिटल एम से लिखेंगे। ये इसका मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट है और ये किसके बराबर होता है, एन आई इंटू ए। तो एन आई को हम कहते हैं एम्पियर टर्न्स और ए को हम कहते हैं area of the loop. N I जो है उसको हम कहते हैं एम्पियर टर्न्स, जो एन आई है उसको हम क्या कहते हैं, एम्पियर टर्न्स, और जो ए है उसको हम क्या कहते हैं, एरिया ऑफ करंट लूप। ठीक है, तो यानी कि जो आपकी करंट कैरिंग कॉइल है, सर्कुलर कॉइल है, वो भी आपकी एक मैग्नेटिक डाइपोल की तरह बिहेव करती है और इस मैग्नेटिक डाइपोल का भी एक मोमेंट होता है जिसको हम क्या कहते हैं, मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट कहते हैं और इसको हम कैपिटल एम से रिप्रेजेंट करते हैं और एक इसके बराबर होता है N I A. N I को हम कहते हैं एम्पियर टर्न्स और ए को कहते हैं एरिया। तो इसका जो एस आई यूनिट होगा, तो इसका जो एस आई यूनिट होगा वो किसके बराबर होगा, एम्पियर इंटू मीटर स्क्वायर, क्योंकि एम किसके बराबर है, M is equal to N I A. तो एरिया का किसके बराबर होगा, मीटर स्क्वायर, और आई का होगा आपका एम्पियर, तो इसका जो एसआई यूनिट होगा वो होता है आपका एम्पियर मीटर स्क्वायर। ठीक है, तो इसका मतलब the polarity of magnetic dipole due to the current loop is decided as follows. ठीक है, तो वो कह रहा है कि अगर आपकी कॉइल में जो करंट है वो आपका क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है, कॉइल में जो करंट है वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है, तो ये साउथ पोल की तरह बिहेव करता है। और अगर आपकी कॉइल में जो करंट है, ठीक है, तो अगर आपकी कॉइल में जो करंट है वो अगर आपका क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है, तो ये जो आपकी क्लॉकवाइज डायरेक्शन हो गई, तो ये आपकी साउथ पोल की तरह बिहेव करती है।
और अगर आपका करंट एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है तो ये आपकी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन होगी तो वो आपकी नॉर्थ पोल की तरह बिहेव करती है। ठीक है? तो इसका मतलब जो आपकी करंट कैरिंग सर्कुलर कॉइल है, वो भी आपकी एक मैग्नेट की तरह बिहेव करती है, मैग्नेटिक डायपोल की तरह बिहेव करती है। अगर इसमें क्लॉकवाइज डायरेक्शन में करंट फ्लो कर रहा है तो ये वाला फेस जो है ये साउथ पोल की तरह बिहेव करेगा, और अगर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में करंट फ्लो कर रहा है तो वो आपका नॉर्थ पोल की तरह बिहेव करेगा। तो डियर स्टूडेंट, आज का जो टॉपिक है ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। आज हमने किया है magnetic field at a point on the axis of circular current carrying coil. तो इसमें हमने देखा कि जो आपकी करंट कैरिंग कॉइल होती है उसकी वजह से हमने डायमेट्रिकली अपोजिट एंड्स पे हमने Magnetic field निकाला, उनको हमने कंपोनेंट्स में रिजॉल्व किया, हमने बायोट सेवर्ट लॉ लगा के इसको सिंप्लीफाई किया, ठीक है। फिर हमने देखा कि जो इनके वर्टिकल डीबी कॉस फाई वाले कंपोनेंट्स तो कैंसिल हो जाते हैं, बचते हैं हमारे डीबी साइन फाई वाले, ठीक है। तो हमने Magnetic field की वैल्यू निकाली और इसके जो स्पेशल केसेस हैं वो भी हमने डिस्कस किए, और लास्ट में फिर हमने बताया कि ये जो करंट कैरिंग कॉइल है ये आपकी मैग्नेटिक डायपोल की तरह बिहेव करती है और इनका भी एक डायपोल मोमेंट होता है और ये होता है, इसका ऐसा यूनिट होता है एम्पियर मीटर स्क्वायर। तो डियर स्टूडेंट, सभी को बहुत अच्छे से स्टडी करनी है। जो क्वेश्चन आपको वीडियो में बताया जाता है उसकी खुद से रीडिंग जब तक आप नहीं करोगे तब तक वो आपको अच्छे से समझ नहीं आएगा, और जो भी टॉपिक आपको पढ़ाया जाता है उसकी रिटन प्रैक्टिस ज़रूर करके देखें। Thank you.